नमस्कार दोस्तों, Target High सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से एस टी आई सेंटर के लिए भर्ती विज्ञापन आ चुका है। इसमें पोस्ट की बात करें तो काउंसलर और लैब टेक्नीशियन के लिए पोस्ट शामिल है। और दोस्तों संविदा बेसिस पे भर्ती होने वाली है और जो कैंडिडेट एमपी से हैं और लैब टेक्नीशियन के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारे पास प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है। अगर आपको चाहिए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। टोटल आपको उनतीस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। ये क्वेश्चन पेपर अब तक में एमपी में जितने बार भी लैब टेक्नीशियन के पेपर हुए हैं सारे पेपर शामिल है। अभी हाल ही में आपका पेपर होने वाला छब्बीस नवंबर को आपका एग्ज़ाम होने वाला है। उसके लिए अगर आपको चाहिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं। हमारा WhatsApp number double eight two one nine six two seven seven nine, इस नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आपको ये उनतीस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। उसके लिए केवल आपको वन फिफ्टी रुपये पे करना होगा। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। आप हमसे Telegram channel भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ साथ में एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। आपको इसमें ऑफलाइन तरीके से आवेदन करना होगा। उसके लिए आप हमारे Telegram channel से ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे। Telegram channel में जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य एड्स नियंत्रण समिति भोपाल से जारी किया गया है चौदह ग्यारह दो हज़ार बाईस को। अब इसमें पोस्ट संविदा बेसिस पे रहने वाले हैं और काउंसलर और लैब टेक्नीशियन के लिए पोस्ट शामिल है। इसमें क्वालिफिकेशन की बात की जाए, क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा है इसके लिए। लैब टेक्नीशियन में आपके पास क्वालिफिकेशन में graduate in medical laboratory technology BSc होना चाहिए, या फिर आपके पास डिप्लोमा है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में डीएमएलटी है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। साथ में आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए जो कैंडिडेट डिप्लोमा वाले हैं, और जो कैंडिडेट बीएमएलटी वाले हैं उनके लिए वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लें तो एक ही पोस्ट शामिल है। आपको पोस्टिंग जो है state reference centre medical college Bhopal में दिया जाएगा और सैलरी इसमें इक्कीस हज़ार रुपये पर मंथ रहने वाली है। नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं, काउंसलर के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगा है तो इसमें आपके पास ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए, साइकोलॉजी या सोशल वर्कर या फिर सोशियोलॉजी में अगर आपके पास ग्रेजुएट हैं आप तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। साथ में आपके पास एंथ्रोपोलॉजी, ह्यूमन डेवलपमेंट या फिर आपके पास नर्सिंग में थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है इन काउंसलिंग में तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। Post graduate in psychology, social worker, sociology, anthropology, human development या नर्सिंग में है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी इसमें आपको इक्कीस हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें इसमें तो टोटल तेरह पोस्ट इसमें शामिल है। एक पोस्ट सिहोरा डिस्ट्रिक्ट के लिए रहने वाला है, एक पोस्ट रायसेन के लिए, एक पोस्ट ग्वालियर, एक पोस्ट अनूपपुर, एक पोस्ट भिंड में, एक पोस्ट शाजापुर, सिंगरौली, दतिया और ये लेडी हॉस्पिटल दतिया में और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल दतिया में, मुरैना में एक पोस्ट है, भोपाल में एक पोस्ट, lady hospital और All India Institute of Medical Science Bhopal में भी एक पोस्ट है। डॉक्टर केयर कटांजू हॉस्पिटल भोपाल भी में एक पोस्ट रहने वाला है। और दोस्तों इसमें अप्लाई करने के लिए आपको ऑफलाइन तरीके से आवेदन करना होगा। उसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म की ज़रूरत पड़ेगी। एप्लीकेशन फॉर्म आप हमारे Telegram channel से डाउनलोड कर पाएंगे। आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि जो है पंद्रह बारह दो हज़ार बाईस को शाम को छः बजे तक आप आवेदन कर पाएंगे। और आवेदन आपको कहाँ जमा करना है वो देख लेते हैं, किस ऑफिस में आपको आवेदन जमा करना है। उक्त रिक्त पदों के लिए आवेदन पत्र प्रेषित करने का पता है ये ये आपको स्टेट रेफरेंस सेंटर का नाम दिया हुआ है और आपको आवेदन इस पते पे जमा करना होगा। ये नीचे इतने सारे आपको एड्रेस बताया जा रहा, आवेदन पत्र प्रेषित करने का पता ये सारे आपको अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज बताया गया है। ये जितने भी हैं ये सारे काउंसलर के लिए आपको पता बताया जा रहा है। और जो कैंडिडेट लैब टेक्नीशियन के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए आपको अधिष्ठाता गांधी चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल में आपको आवेदन जमा करना होगा। State reference centre medical college Bhopal में ये आपको एड्रेस बताया जा रहा है। इस कार्यालय में आपको अपना आवेदन जमा करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आप हमसे Telegram channel में जुड़ सकते हैं और अगर आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चाहिए लैब टेक्नीशियन के लिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर हमारा double eight two one nine six two seven seven nine, इस नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। टोटल उनतीस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। तो उसके लिए आपको वन फिफ्टी रुपये पे करना होगा। ये उनतीस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर अब तक में एमपी में जितने बार भी लैब टेक्नीशियन के पेपर हुए हैं, साथ में अदर कई स्टेट के भी पेपर इसमें शामिल हैं। अगर आपको चाहिए तो आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, आपको ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। और दोस्तों चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Telegram channel में जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.